नमस्कार फ्रेंड, Shrimatiji ki Rasoi Lifestyle में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, आज मैं palak paneer बनाने जा रही हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने क्या क्या लिया है। मसालों में लिया है लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च। और इधर मैंने पालक बॉईल करके रख रख लिया है, मटर भी बॉयल के उबाल के रख लिया है फ्रेंड। इधर पनीर बनाया है मैंने, घर पे ही पनीर बनाया है फ्रेंड। तो आज मैं palak paneer का recipe बना के आप लोगों को दिखाऊंगी। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने कढ़ाई में डाल दिया है रिफाइंड और तड़के के लिए लिया है मैंने ये सब मसाला और जीरा और लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, सब मैंने मसालों ले लिया है और तड़का में डालने के लिए लिया है। तो देखिए मैंने फ्रेंड डाल दिया है और बहुत ही अच्छा palak paneer बना के दिखा रही हूँ आप लोग को। बहुत ही अच्छा टेस्ट आया था फ्रेंड, हम लोग खा के देखे हैं। तो मैं अपना आवाज़ डाल कर के आपको बता रही हूँ। तो देखिए मैंने प्याज लहसुन का जो ग्रेवी बनाया था उसे मैंने डाल दिया है फ्रेंड। और आप देख सकते हैं इधर जो मैंने पनीर बनाया वो रखा है कट करके, और दो बड़े-बड़े टमाटर लिया है उसे भी मैंने पीस करके डाल दिया है। आज मैंने कोई भी मसाला भून के नहीं डाला है, जो हम लोग हमेशा भून के डालते हैं तेल में। तो मैं कच्चा ही मसाले का सब ग्रेवी बनाई हूँ और डाल रही हूँ। तो आप लोग देखिएगा, बहुत ही testi, बहुत अच्छा palak paneer बना हुआ था फ्रेंड। तो इधर मैंने मसालों में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा पनीर मसाला मैंने लिया है, वो मैंने डाल दिया है फ्रेंड। और डाल करके मैं इसे अच्छी तरह से भून लूँगी। इधर मैंने पालक भी का ग्रेवी बना लिया है, पीस लिया है मैंने। अब मैं इसे भी कढ़ाई में डाल देती हूँ फ्रेंड। अब इसे भी डाल करके अच्छी तरह चला लूँगी, मिक्स कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, इधर मेरा पालक और सब मसाले मिक्स हो गए हैं। अब मैंने डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत बढ़िया palak paneer बना हुआ है। मैं इसी तरह सारे मसालों को भून लूँगी। और मटर जो मैंने बॉईल करके रखा था वो भी मैंने डाल दिया है फ्रेंड।
तो आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा उबाल आने लग गया है। पनीर को मैंने भुना नहीं है, मैं कच्चा ही डाली हूँ। बहुत अच्छा मलाई पनीर बनाया था मैंने घर पे। एक लीटर दूध में मैंने ये घर पे ही बना के मैं palak paneer बना रही हूँ फ्रेंड। तो आप लोग देखिए कैसे बना रही हूँ और कैसा लगा आपको हमारा वीडियो। अगर अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड। और कोई फ्रेंड हमारे न्यू हैं, चैनल पे आते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो लास्ट में फ्रेंड मैंने धनिया पत्ती पीस करके डाला है, इससे स्वाद और भी बढ़ जाता है और बहुत टेस्टी हो जाता है। तो हमारा palak paneer का recipe कैसे लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। ये देखिए हमारा palak paneer रेडी हो गया है। और फ्रेंड मैंने मलाई डालते समय दिखा नहीं पाई, मैंने दूध का मलाई होता है वो मैंने दो तीन चम्मच डाला है इसमें। तो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए कमेंट।